दोस्तों सब्सक्राइब करें क्रिकेट नाइन यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियोस मिले आपको सबसे पहले।
दोस्तों, अगर आप बाबर आजम को एक बेहतरीन बल्लेबाज मानते हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच तीन वनडे मैचों की सीरीज़ का पहला वनडे 17 सितंबर को खेला जाएगा। आपको बता दूं, ये मुकाबला रावलपिंडी के स्टेडियम पर खेला जाएगा, जो दोपहर के दो बजकर तीस मिनट से शुरू होगा। आपको बता दूं, ये मुकाबला डे नाइट खेला जाएगा। इसके अलावा अगर बात करें तो न्यूजीलैंड की टीम 18 साल बाद पाकिस्तान में पहली बार खेलते दिखेंगी। दोनों टीमों के बीच अब तक 107 मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिसमें पाकिस्तान ने 55 तो वहीं न्यूजीलैंड ने 48 मैच जीते हैं। एक मैच बराबर रहा तो जबकि तीन वनडे मैचों में कोई नतीजा नहीं आया। दोनों टीमों के बीच आखिरी मुकाबला 2019 के वर्ल्ड कप में खेला गया था, जिसमें पाकिस्तान ने शानदार जीत हासिल की थी। आपको बता दूं, न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम ने आखिरी मरतबा पाकिस्तान में 2003 में पाँच वनडे मैचों की सीरीज खेली थी, जिसमें पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड को पाँच जीरो से क्लीन स्वीप किया था। अब बात करें playing eleven की, तो पाकिस्तान की इस मैच में playing eleven कुछ इस तरह होंगी। ओपनिंग में इमामुल हक और फ़खर ज़मान खेलेंगे। नंबर तीन पर बाबर आजम, नंबर चार पर खेलेंगे मोहम्मद रिजवान, नंबर पाँच पर सऊद शकील, नंबर छः पर इफ्तिखार अहमद, नंबर सात पर खेलेंगे शादाब खान, तो वही नंबर आठ पर खेलते दिखेंगे हसन अली, नंबर नौ पर शाहीन आफरीदी, नंबर दस पर खेलेंगे हारिस रऊफ और नंबर ग्यारह पर उस्मान कादिर खेलते दिखेंगे।